कुल देवता कुल देवी पूजा साधना अनुष्ठान। मित्रों, कुल देवता का तात्पर्य है जिस देवता की कृपा से कुल में अभिवृद्धि हुई है, परिवार को सदैव एक अभय छत्र प्राप्त होता रहा है। कुल देवता ही साधक को समस्त प्रकार के वैभव, उन्नति, शक्ति, प्रतिष्ठा, सुख, शांति प्रदान करने में सक्षम होते हैं, यदि उन्हें साधना द्वारा प्रसन्न कर लिया जाए तो। मित्रों, आज भारत के बहुत सारे परिवारों को अपने कुलदेवी देवता के बारे में जानकारी नहीं है। इसके कारण वे अपने कुलदेवी देवता की पूजा साधना नहीं संपन्न कर पा रहे हैं। परिणाम स्वरूप ऐसे लोगों के जीवन में एक नकारात्मकता का भाव बढ़ता ही जा रहा है। हर एक जीव पूर्व संचित कर्मों के प्रारब्ध स्वरूप अगला जन्म धारण करता है और नए कर्मों से आगे की यात्रा करता है। कर्म करने के लिए मनुष्य स्वतंत्र है, पर एक शक्ति है जो जीव को सत्कर्म करने और आगे की यात्रा सफल बनाने के लिए हमेशा मार्ग दिखाकर सही रास्ते पर रखती है, वो है कुलदेवी और इष्टदेव। प्रत्येक हिंदू परिवार किसी न किसी देवी, देवता या ऋषि वंशज से संबंधित है। उसके गोत्र से यह पता चलता है कि वह किस वंश से संबंधित है। मान लीजिए किसी व्यक्ति का गोत्र भारद्वाज है तो वह भारद्वाज ऋषि की संतान है। इस प्रकार हमें भारद्वाज गोत्र के लोग सभी जाति और समाज में मिल जाएंगे। इसके अलावा किसी कुल के पूर्वजों के खानदान के वरिष्ठों ने अपने लिए उपयुक्त कुल देवता अथवा कुलदेवी का चुनाव कर उन्हें पूजित करना शुरू किया। उसके लिए एक निश्चित स्थान पर एक मंदिर बनवाया, जिससे एक आध्यात्मिक और पारलौकिक शक्ति से उनका कुल जुड़ा रहे और वहां से उसकी रक्षा होती रहे। किसी भी कुल में आत्मा उस कुल के देवी देवता की अनुमति के बाद ही जन्म ले सकती है और उनकी सदैव कृपा रहती है। जिस ऋषि गोत्र के पूर्वजों ने वंशवृद्धि और उन्नति के लिए जिस पारलौकिक शक्ति को पूजा हो, वो पीढ़ी दर पीढ़ी उनके रक्त में सदैव वास करती है। शास्त्रों के अनुसार कुलदेवी की कृपा के बिना कोई कार्य पूरा नहीं हो पाता है। लोग भावुक होकर अथवा आकर्षित होकर कई साधनाएं तो करते हैं, पर वो जानते नहीं कि जब आप अपनी कुलदेवी कुलदेवता को पुकारे बिना किसी भी देवी देवता की साधना करते हो तो उस साधना की फलीभूत होने की संभावना कम हो जाती है। इसके अतिरिक्त कुलदेवी कुलदेवता क्यों होते हैं, इसका उत्तर यह है कि कुल अलग है तो स्वाभाविक है कि कुलदेवी देवता भी अलग अलग ही होंगे। हजारों वर्षों से अपने कुल को संगठित करने और उसके अतीत को संरक्षित करने के लिए ही कुलदेवी और देवताओं को एक स्थान पर स्थापित किया जाता था।
वह स्थान उस वंश या कुल के लोगों का मूल स्थान होता था। चक्रक जन्म, विवाह आदि मांगलिक कार्यों में कुलदेवी या देवताओं के स्थान पर जाकर उनकी पूजा की जाती है या उनके नाम से स्तुति की जाती है। जिन लोगों को अपने कुलदेवी और देवता के बारे में नहीं मालूम है या जो भूल गए हैं, वे अपने कुल की शाखा और जड़ों से कट गए हैं एवं बिना जड़ के वृक्ष की तरह फल फूल नहीं पाते हैं। पूजा के अभाव में आपके जीवन में समस्याओं का चक्कर लगा रहता है। ऐसा भी देखने में आया है कि कुल देवी देवता की पूजा छोड़ने के बाद कुछ वर्षों तक तो कोई विशेष परिवर्तन नहीं होता, लेकिन जब देवताओं का सुरक्षा चक्र हटता है तो परिवार में घटनाओं और दुर्घटनाओं के योग शुरू हो जाते हैं, सफलता रुकने लगती है। ऐसे स्थिति में गृह कलह, उपद्रव व अशांति आदि शुरू हो जाती हैं और वंश आगे चल नहीं पाता है। कुलदेवी की कृपा के बिना अनुवांशिक बीमारी पीढ़ी में आती है। एक ही बीमारी के लक्षण सभी लोगों को दिखते हैं। मानसिक विकृतियां अथवा स्ट्रेस पूरे परिवार में आना, कुछ परिवार रियाशी की ओर इतने बढ़ जाते हैं कि सब कुछ गवा देते हैं, बच्चे भी गलत मार्ग पर भटक जाते हैं, शिक्षा में अड़चने आती है। किसी परिवार में सभी बच्चे शिक्षित होते हैं, फिर भी जॉब सही नहीं मिलती। कभी तो किसी के पास पैसा बहुत होता है पर मानसिक शांति नहीं होती है। यात्राओं में अपघात होते हैं अथवा अधूरी यात्रा होती है। बिजनेस में भी कस्टमर पर प्रभाव नहीं बनता अथवा आवश्यक स्थिरता नहीं आती। अतः प्रत्येक व्यक्ति और परिवार को अपने कुल देवता या देवी को जानना चाहिए तथा यथा योग्य समय समय पर उन्हें उनके लिए साधना संपन्न करनी चाहिए, जिससे उनके कुल के सभी दिवंगत आत्माओं को शांति मिले और उनके कुल की वंशवेल में उन्नति वृद्धि होती रहे, उनके ऊपर कुल देवता का सुरक्षा चक्र सदैव कायम रहे। जीवन में जो भी वांछनीय है उसके लिए देवी कृपा अनिवार्य है, इसलिए आप साधनात्मक ऊर्जा द्वारा अपने लिए दैवी कृपा सुनिश्चित करते हैं। यही कारण है कि आप साधनाओं को संपन्न करते समय अपना पूर्ण परिचय देते हैं, जैसे नाम, गोत्र, ग्राम और दिनांक, क्योंकि आप उस असीम सत्ता के दरबार में अपनी उपस्थिति रजिस्टर्ड कराना चाहते हैं। अब जब आप कुल देवी या देवता की आराधना करते हैं, उस समय आपके अपने स्वजन आपका पक्ष लेकर उस असीम सत्ता के समक्ष उपस्थित होते हैं। जाहिर है कि ऐसी अवस्था में अपनी साधनात्मक सफलता और सिद्धियां सुदृढ़ होती हैं, आपकी इच्छाएं पूर्ण होती हैं और आप साधना पथ पर प्रगति करते हैं।
व्यक्ति की पहचान सर्वप्रथम उसके कुल से होती है। जिस प्रकार नाम होता है उसी प्रकार प्रत्येक व्यक्ति का गोत्र होता है, उसी प्रकार कुल भी होता है। कुल अर्थात खानदान या उसकी वंश परंपरा, जिस वंश से वह संबंधित होता है। वह वंश तो हजारों लाखों वर्षों से चला आ रहा है, लेकिन आज सामान्य व्यक्ति अपने कुल की तीन चार पीढ़ियों से अधिक के नाम नहीं जानता। यह कैसी विडंबना है। यदि किसी व्यक्ति से उसके परदादा के भाइयों के नाम पूछे जाएं तो वह बता नहीं पाता है। यह न भी याद रहे तो भी अपने कुल और गोत्र का सदैव ध्यान रखना तो आवश्यक ही है, क्योंकि प्रत्येक कुल परंपरा में उस कुल के पूजित कोई देवी देवता अवश्य होते हैं। इसलिए वार, त्योहार, पर्व आदि पर स्वर्गीय दादा परदादा के साथ ही कुल देवता अथवा कुल देवी को भोग अर्पण अवश्य ही किया जाता है। वाल्मीकि रामायण में देखने को मिलता है कि विश्वामित्र के आश्रम में विद्या अर्जित कर पुनः अयोध्या लौटने पर भगवान राम ने अपने कुल के सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए साधना की थी। राजमहल के अंदर ही एक मंदिर में सभी देवी देवताओं की दिव्य जागृत मूर्तियां थीं। उन्हीं की साधना करने से भगवान राम को सभी कुल देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हुआ था, जिसके कारण वे आने वाले समय में युग पुरुष सिद्ध हो सके। यदि ध्यान दिया जाए तो विशेष साधनाओं के पूर्व जिस प्रकार गणपति पूजन, गुरु पूजन, भैरव स्मरण आदि आवश्यक रूप से संपन्न किया जाता है, उसी प्रकार संक्षिप्त रूप में कुलदेवताभ्यो नमः शब्दों का भी उच्चारण किया जाता है। यह कुलदेवता के प्रति अभिवादन है, जिससे हमें उनका आशीर्वाद प्राप्त हो एवं साधना में सफलता सुनिश्चित की जा सके। वस्तुतः कुल देवता ही साधक को समस्त प्रकार के वैभव, उन्नति, शक्ति, प्रतिष्ठा, सुख, शांति प्रदान करने में सक्षम होते हैं, यदि उन्हें साधना द्वारा प्रसन्न कर लिया जाए तो। कई बार लोगों को अपने कुल देवी या देवता का ज्ञान नहीं होता है। ऐसी दशा में शिव और जगदम्बा आपके कुल देवी या देवता है, क्योंकि इस संसार की सृष्टि शिव और शक्ति के संयोग से है। शिव आपके कुलदेव और सनातन शक्ति जगदम्बा सनातन कुलदेवी है। कुलदेवता कुलदेवी साधना विधान। यह दो सप्ताह की साधना है जो किसी भी अमावस्या से प्रारंभ की जा सकती है। अर्थात यदि साधना सोमवार को प्रारंभ की जाए तो पंद्रह दिन बाद सोमवार को ही उस साधना का समापन भी किया जाना चाहिए। इस साधना हेतु कुलदेवता यंत्र, कुलदेवी भैषज एवं प्रत्यक्ष सिद्धि माला की आवश्यकता होती है। इसके अलावा साधना में कोई विशेष कर्मकांड अर्थात विधान नहीं होता है।
प्रातः अथवा रात्रि में स्नान कर पूर्व की ओर मुख कर अपने सामने गुरु चित्र रखकर सद्गुरु का संक्षिप्त पूजन संपन्न करें। फिर दाहिने हाथ में जल लेकर संकल्प करें कि मैं अपने कुल देवता और कुल देवी को प्रसन्न करने के लिए इस साधना को संपन्न कर रहा हूँ और उनकी कृपा प्राप्त करने की प्रार्थना कर रहा हूँ, जिससे वे मुझे जीवन में हर प्रकार की सफलता एवं समृद्धि प्रदान करें तथा विपत्तियों से मेरी रक्षा करें। इस भाव को मन में धारण कर दिए जा रहे संकल्प का उच्चारण करें। ओम अद्य अमुक गोत्रियश अपना गोत्र बोलें, अमुक शर्माहम नाम बोलें, सुकुल देवता प्रीत्यर्थ सकल मनोकामना पूर्ति निमित्तम कुल देवता साधनाम संपत से। जल को भूमि पर छोड़ दें। फिर कुलदेवता यंत्र को जल से धोकर पोंछ दें और किसी पात्र में पुष्प का आसन देकर स्थापित करें। फिर यंत्र पर कुमकुम, अक्षत व नैवेद्य चढ़ाएं। कुलदेवी भैषज को मौली से लपेटकर यंत्र के मध्य भाग में स्थापित करें। फिर निम्न मंत्र को पांच बार बोलते हुए भैषज पर कुमकुम से पांच बिंदियां लगाएं। ओम एतोस्मानम श्री खंडचंदनम समर्पयामि ओम कुल देवताय नमः। इसके बाद प्रत्यक्ष सिद्धि माला से दिए जा रहे मंत्र की पांच माला पंद्रह दिन तक नित्य करें। ओम ह्रीं कुल देवताय मनोवांछितम साधय साधय फट। अंतिम दिन यंत्र के समक्ष घर का बना हुआ नैवेद्य अर्पित करें। साधना समाप्ति पर समस्त सामग्री को नैवेद्य के साथ किसी कपड़े में लपेटकर सरोवर, नदी अथवा मंदिर में अर्पित कर दें। शीघ्र ही साधना के परिणाम सामने आते हैं। साधक को अपने कुल देवता और कुल देवी के दर्शन होते हैं और उनकी कृपा प्राप्त होती है।